भाइयों बहनों, ये लड़ाई किसके बीच में? एक और बारह लाख करोड़ के घपले घोटाले करने वाले ये इंडी अलायंस है, एक और ये बारह लाख के घपले घोटाले करने वाले इंडी अलायंस है, और दूसरी ओर तेईस साल से मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री रहते हुए जिस पर पच्चीस पैसे का आरोप नहीं है वो नरेंद्र मोदी है, नरेंद्र मोदी। एक और थोड़ा ही गर्मी बढ़ते ही थाईलैंड और बैंकॉक छुट्टी पर जाने वाले राहुल बाबा है। मेरी बात याद रखना, चार तारीख को काउंटिंग है, छह तारीख को राहुल बाबा निश्चित रूप से वैकेशन करने जाने वाले हैं। एक और वो हर छह महीना विदेश में छुट्टी करने वाले राहुल बाबा है, और दूसरी ओर तेईस साल तक दीपावली के दिन भी छुट्टी लिए बगैर सेना के जवानों के साथ मिठाई खाने वाला नरेंद्र मोदी। एक और एक और आरक्षण को संरक्षण देने वाले नरेंद्र मोदी है, और दूसरी ओर मुसलमानों को आरक्षण देकर S T, S C, O B C का आरक्षण छीनने का प्रयास करने वाली कांग्रेस पार्टी है। भाइयों बहनों, एक कांग्रेस पार्टी झूठ फैला रही कि भारतीय जनता पार्टी का बहुमत आया तो आरक्षण चला जाएगा। मैं आज झज्जर की इस पवित्र भूमि पर कहकर जाता हूं, जब तक भाजपा का एक भी सांसद संसद में है, आरक्षण को कोई हाथ नहीं लगा सकता, नहीं लगा सकता। ये कांग्रेस पार्टी ने कर्नाटक और तेलंगाना में चार प्रतिशत और पांच प्रतिशत आरक्षण मुसलमानों को दिया। ये आरक्षण किसका कम हुआ? ओ बी सी का कम हुआ, पिछड़ा वर्ग का कम हुआ। पिछड़ा वर्ग के आरक्षण को छीनने वाली कांग्रेस पार्टी है। भाइयों बहनों, rahul gandhi जी ने इस इलेक्शन की शुरुआत भारत जोड़ो यात्रा से की थी। इलेक्शन का अंत कांग्रेस ढूंढो यात्रा से करना पड़ेगा। दूरबीन लेकर भी कांग्रेस नहीं दिखाई पड़ेगी।